नुश्कार मैं परवी नहलावत आप देखना शुरू कर चुके हैं सबकी खबर टीवी इस वक्त बेरी विदानसभा शेत्री के गाउं हैं बागपूर यहां पर आई हुए हैं और तमाम जो बुज़ुर्ग हैं यहां पर ताश खेल रहे हैं उनसे जाने की कोशिश कर लेते ह हैं कि उनके गाउं का क्या रुख रहेगा क्या हवा रहेगी कोंग्रेस इनलो जेजेपी या बीजेपी उनसे जाने की कोशिश करते हैं हो जाता है ताश में वैस कोई नहीं आप खेलते रहे हैं आप से पूछेंगे हां जी ताउजी आप बताएए कि आपके गाउं का क्या रुख रहने वाला है अभी तक जो हमारे गाओं के अंदर तकरीब अन एकिस सो वोट हैं जिन में जब तक कंडिडेट नहीं उठाया है तब तक हमारे जो रेश्यों है यहां का वो फिफ्टी थर्टी और फिफ्टीन के अंदर बैलेंस अगर कंडिडेट विक्रम का ध्यान हम को जाएगा 30% कांग्रेश को और 5% बचे हुए जिसमें जज़पा और हिने लोग सामिल है अभी तक है यह है शुक्रिया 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 आप बदाईए जी आपका क्या रुख रहेगा आप किसको डालोगे मैं तो बीजेपी की बीजेपी की विक्रम का ध्यान की आप बदाईए सर आपका रुख क्या है बाच राइबोट दिकम बदाए है इने लोगी आपका कट्टर हो बिलकुल पका कारण क्या इस तना है इतने कट्टर हो शुरू से ही शुरू से जेजेपी भी तूट के आगी जेजेपी की नहीं मतलब ना तो द्रियोंपर का शुक शुक्रिया यहां भी बैठे हुए हैं उनसे भी जाने की कोशिश करते हैं आप बदाईए बाउजी आपका क्या रुख रहेगा आपके गाओं का और आपका क्या वो है बीजेपी कॉंग्रेस जेजेपी आइने लो बीजेपी की ज्यादा वोट है विक्रम को टिकट मिलती ह है तो और ज्यादा है उससे और ज्यादा हो जाएगा आप बदाईए सर आपका यह बीजेपी का विक्रम का द्यान की चर्चाई भी चल रहेंगे टिकट को लेकर और काफी मजबूत दावेदार है और को नहीं मिलती है फिर फिर भी बीजेपी की बोट जाता है ऐसा ही है व वोट वाट है नहीं आपके गाओं में अजी भाई साब बदाईए कांगरेश के हैं वाई साब 30% वोट है वो डोक्टर की है अदिपिंदर उड़ा है यह है वाई साब परसनली वोट भी और दिपिंदर का भी ज्यादा दो रहे है ठीक है जी आजी बाउजी आप पता यह विकरम की ज्यादा भुट है जी शुक्रिया तो इसे देखा कि बागपूर की जो चोपाल है उसमें साफ तोर पर लोगों का कहना है कि बीजेपी की है ज्यादा वोट यहां पर बताई जा रहे हैं एक ताउ है बिल्कुल कटर इनलो के वो भी हमें यहां पर मिले हैं और ऐस प्रबल दावेदार तो हैं भाजबा की टिकट पर पिछली बार भी लड़ा था अगर विक्रम काद्यान को टिकट मिल जाती है तो उसके बाद बागपुर गाउं में जो रेश्यो है वो ज्यादा बढ़ जाएगी क्योंकि अगर गाउं से कोई उमीद्वार आता है तो गाउ पर गाउं में पलड़ा है वो भाजबा का ही भारी रहने वाला है शुक्रिया